राष्ट्रिये कॉंग्रेस के आहवान पर बरती महेंगाई और पेटोलियं परदार्तों के बरते दामों को लेकर अजमेर कलेक्टेट पर महिला कॉंग्रेस द्वारा विशेश प्रदर्शन किया गया इस दौरान महिलाओं ने कलेक्टरी के बाहर गैस को माला पहनाते हुए लकडियों से चुले पर रोटी बनाई और वहीं पर सभी कारेकरताओं ने रोटी भी खाई शहर महिला कॉंग्रेस पदाधिकारियों का कहना है कि केंद्र सरकार की जन विरोधी नीतियों के कारण बेतहाशा महिंगाई में व्रद्धी हो रही है और पैट्रोलियम परदार्तों वे गैस के बढ़ते दाम से अब रोजी रोटी पर संकट खड़ा हो रहा है जिस पर सरकार किसी तरह से लगाम नहीं लगा पा रही है और बड़े व्यापारियों को रहत पहुचाई जा रही है ऐसे में आज कलेक्टरी के बाहर रोटी बना कर संकेतिक रूप से प्रदशन किया गया जिससे कि केंद्र सरकार के कानों में बात जाए और वहीं आम जनता को रहत प्रद करें और बढ़ती हुई कीमतों को वापिस ले उन्होंने कहा कि साथ साल के भीतर ही पुराना दौर वापिस शुरू होने लगा है और महिलाए रसोई गैस के बजाए चूले पर रोटी बनाने को मजबूर है राश्ट्रिय और प्रदेश कॉंग्रेस के आवान पर साथ दिन तक कॉंग्रेस द्वारा अलग-अलग तरीकों से विरोध प्रदर्शन किया जाएगा जिसकी शुरूरा आज से कलेक्टरी पर प्रदर्शन करकी गई है इस मौके पर शहर कॉंग्रेस के आला निता भी मौजूद रहे आज हमने अंदोलन किया क्योंकि हमारे बच्चे भूके मर रहे ना हमारे पास गैस को पैसा ना हमारे पास सब्जी को पैसा हम क्या कर रहे है तेल देखो गैस देखो बिजली के विल देखो हमको मोदी ना बहुत परेशन कर रखा इसलिए मोदी से हम यही कहते हैं कि मोदी प्रदेश कमेटी के तरफ से आज ये महगाई को लेकर हम लोग प्रदेशन कर रहे हैं मोदी जी के खिलाफ हम बैठे हैं इधर कलेक्टेट पे और हम राबडी बना रहे हैं या बैठकर चाई बना रहे हैं महगाई को लेकर हम लोग ये कह रहे हैं मोदी जी को कि मोदी जी आप अपने देल की किमेते जो आपने बढ़ाई है रसोई गैस की किमेते जो आपने बढ़ाई है वो कम करें और थोड़ी गरीब जिंता को रहत दें मेंगई को लेकर हम यह सब कर रहे हैं आपका केसी है UK मिनतिक है अपना रशोय का गैस कम करें, आम जनता त्रस्त हो गई आपसे, यहीं सब कहना चाहरे हैं, और इसी को लेकर आज मैला कॉंग्रिस, यह हमारा पहला दिन है आज प्रदेशन करने का, और हम कंटीनू 10 दिन तक यह प्रदेशन करेंगे, और मोदीजी से रिक्विस्ट कर सकते हैं, यह आप कम करे SKV News, सच्चाई की वापसी